नमस्कार, जेके न्यूज में स्वागत है आप सबका। इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज किसान आंदोलन को लेकर के। किसानों का भारत बंद आज कौन कर रहा सपोर्ट, क्या रहेगा बंद, क्या रहेगा खुला, कहां मिलेगी छूट, सारी बातें इस बुलेटिन में आपको बताएंगे। उससे पहले वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं। तो केंद्र सरकार के नए कृषि कानूनों के खिलाफ दिल्ली की सीमाओं पर पिछले 12 दिनों से डटे प्रदर्शनकारी किसानों ने आज यानी मंगलवार को भारत बंद बुलाया है। यह भारत बंद आज सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक रहेगा। हालांकि महाराष्ट्र, ओडिशा में सुबह से ही भारत बंद का असर दिख रहा है। कई जगहों पे ट्रेनें रोकी गई हैं। किसानों के समर्थन में कांग्रेस, एनसीपी, सपा और आप समेत 18 से ज्यादा विपक्षी दलों ने भी सरकार के खिलाफ ताल ठोक दी है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल सोमवार को किसानों के बीच पहुंच गए तो सपा प्रमुख अखिलेश यादव भी सड़कों पर उतरे। उधर सरकार ने घोषणा पत्रों का जिक्र कर विपक्ष को घेरा। तो आपको बताएं, किसी को मजबूर ना करें। किसान नेता बलवीर सिंह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि चक्का जाम सुबह 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक रहेगा। इस दौरान आपातकालीन सेवाओं की अनुमति होगी। बंद में शामिल होने के लिए किसी को मजबूर नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा, राजनीतिक दलों के लोग हमारे मंच पर नहीं होंगे। उधर देर शाम हरियाणा के किसानों के एक प्रतिनिधिमंडल ने कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर से मुलाकात कर कृषि कानूनों के प्रति समर्थन जतलाया। दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल सोमवार सुबह कई मंत्रियों के साथ सिंघू सीमा पर धरना दे रहे किसानों के बीच जा पहुंचे। उन्होंने कहा कि केंद्र ने हमसे स्टेडियम को जेल बनाने को कहा था, हमने नामंजूर कर दिया। उन्होंने केंद्र को जमकर कोसा। अब आपको बता दें क्या रहेगा बंद। कैब टैक्सी चालक बंद में शामिल होंगे। इससे पूरी दिल्ली एनसीआर में कैब सेवाएं प्रभावित होंगी। मंडी समितियां बंद रहेंगी। फल सब्जी की आपूर्ति प्रभावित होने के आसार हैं। दूध समेत कई जरूरी सामानों के वाहनों की आवाजाही पर असर पड़ने की संभावना है। दिल्ली के लिए नोएडा से रोडवेज बसें नहीं चलेंगी। यात्रियों को ही हो सकती है परेशानी। बाजार में क्या खुलेगा? व्यापारियों के संगठन कैट ने कहा है कि दिल्ली समेत पूरे देश में बाजार खुले रहेंगे। All India transports welfare association ने कहा कि परिवहन सेवाएं सामान्य तौर पर चलेंगी। तमाम ऑटो यूनियन का बंद को समर्थन, लेकिन सेवाएं जारी रहेंगी। मेट्रो बस सेवा पर असर नहीं पड़ेगा। अस्पताल खुले रहेंगे, वहां जाने से कोई नहीं रोक सकता है। अगले पॉइंट में आपको बताएं कि केवल एम्बुलेंस, दमकल विभाग समेत इमरजेंसी सेवाओं में लगे वाहनों को आवाजाही की अनुमति होगी। किसी शादी समारोह में आवाजाही पर रोक नहीं लग सकती। दवा की दुकानें भी खुली रहेंगी। पुलिस ने कहा किसी को रोका तो ठीक बात नहीं होगी।
वहीं केंद्र सरकार ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए तीन बिंदुओं पर दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। भारत बंद के दौरान कड़ी सुरक्षा व्यवस्था हो ताकि शांति बनी रहे। दूसरा, कोरोना संबंधी निर्देशों की अवहेलना ना हो, सामाजिक दूरी बनी रहे। तीसरा, किसी तरह की गड़बड़ी पर सख्ती से निपटा जाए। वहीं किन किन पार्टियों का मिला है समर्थन आपको बताएं, कांग्रेस, एनसीपी, वाम दल, शिवसेना, सपा, अकाली दल, राजद समेत 18 से ज्यादा विपक्षी दलों ने भारत बंद को समर्थन दिया है। उनके अलावा 10 केंद्रीय ट्रेड यूनियन ने नैतिक समर्थन दिया है। साथ ही रेल कर्मियों के संगठन, बैंक यूनियन, व्यापारियों की कई संस्थाएं, दिल्ली एनसीआर में मंडी समितियां, वकीलों के कुछ संगठन, आप पंचायतों ने समर्थन दिया है। सख्ती जबरन रोका तो खैर नहीं, दिल्ली और यूपी पुलिस ने साफ कर दिया है कि लोगों की आवाजाही रोकने तथा जबरन दुकानें बंद करवाने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। यूपी डीजीपी ने भेजे निर्देश में कहा है कि अराजक तत्वों के साथ सख्ती से निपटा जाए और ऐसी व्यवस्था बनाई जाए ताकि मारपीट न होने पाए। सिंघु बॉर्डर, गाजीपुर, टिकरी, जरोदा, लामपुर, अचौंदी, चिल्ला बॉर्डर और म्याऊ, मनियादी, सफियाबाद से आने वाले रास्ते बंद। किसानों का वहां लगा है जमावड़ा। जरूरत पड़ने पर डीएनडी कालिंदी कुंज का ट्रैफिक डाइवर्ट किया जाएगा। सौ अतिरिक्त टीमें पुलिस ने तैनात तैनात कर दिया है। भारत बंद को लेकर सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। जी हां, आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस ने सीमावर्ती इलाकों में पहले से तैनात सुरक्षा कर्मियों के अलावा सौ अतिरिक्त कंपनी पुलिस फोर्स के साथ सौ टीमें बनाई हैं जो विभिन्न इलाकों में गश्त करेंगी। प्रत्येक टीम की अगुवाई एसीपी स्तर के अफसर करेंगे। और वहीं आपको बता दें एयर इंडिया ने क्या कहा। एयर इंडिया ने सोमवार को कहा कि अगर कोई हवाई यात्री भारत बंद की वजह से हवाई अड्डे तक नहीं पहुंचता है तो उसे 900 चार्ज नहीं देना होगा। साथ ही कंफर्म टिकट होने पर किसी दूसरे दिन भी हवाई अड्डे से सफर करने की छूट दी जाएगी। इस प्रकार से बड़ी खबर किसान आंदोलन को लेकर के इस खबर में बस इतना ही। मिलेंगे आपसे किसी अन्य वीडियो के साथ, किसी अन्य न्यूज खबर के साथ में। तब तक के लिए देखते रहिए जेकेएन न्यूज।